swagat hai dosto aapka हमारे YouTube channel invest Adda में। Mutual funds के अंदर निवेश करना बहुत आसान है। आप चाहेंगे पैसे निवेश करेंगे और भूल जाएंगे, लेकिन निवेश करते टाइम आप कुछ बातों को ध्यान नहीं रखते हैं, जिससे क्या होता है कि अगर आप पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो उसे नहीं बना पाते। अब Mutual Funds में साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा plan है, आप किस plan के अंदर पैसे को निवेश करेंगे? अगर हम RETURN की बात करें तो सबसे अच्छा RETURN पिछले कुछ सालों में स्मॉल कैप इंडेक्स के अंदर मिला है, लेकिन यहाँ पर स्मॉल कैप कैटेगरी में भी आपको अलग-अलग plan मिल जाते हैं। कुछ ऐसे plan हैं स्मॉल कैप में ही जिसमें ज़्यादातर पैसे को मिड कैप और लार्ज कैप में भी निवेश किया गया है, यानी कुछ पैसा स्मॉल कैप में, इसके अलावा कुछ पैसा यहाँ पर लार्ज कैप और मिड कैप में भी डाला गया है। इससे क्या है कि फंड के अंदर जो RETURN है वो काफी कम हो जाता है। या फिर कुछ plan ऐसे भी हैं जिसमें स्मॉल कैप में ज़्यादातर पैसा स्मॉल कैप कंपनीज में निवेश किया गया है, बाकी का पैसा लार्ज कैप और मिड कैप के अंदर डाला गया है। दोस्तों अगर हम इन सभी स्मॉल कैप फंड की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर अलग-अलग कैटेगरी के स्टॉक मिल जाते हैं और अलग-अलग सेक्टर के अंदर। लेकिन अगर हम पिछले कुछ सालों की बात करें तो सबसे अच्छा RETURN भी आपको स्मॉल कैप ने ही बना कर दिया है। लेकिन क्या अभी भी अगर हमें पैसे को निवेश करना है तो हम स्मॉल कैप कैटेगरी में पैसे को निवेश करें या फिर हम किसी ऐसे Mutual Fund plan में पैसे को निवेश करें जिसमें स्मॉल कैप के मुकाबले हमारे पैसे पर रिस्क कम हो जाए और प्रॉफिट हमें स्मॉल कैप के ही मुकाबले अच्छा मिल जाए। तो दोस्तों अगर आप भी कोई ऐसा ही plan चाहते हैं तो आज इस वीडियो में हम एक ऐसे plan की ही बात करने वाले हैं जिसके अंदर आपको लगातार एक बेहतरीन RETURN मिल सकता है। क्योंकि अगर हम पिछले पंद्रह साल की बात करें तो इस बेंचमार्क इंडेक्स ने जो RETURN है वो दोस्तों कमाल कर दिया है। यही वजह है कि लोग आज भी यहाँ पर पैसे को निवेश करना चाहते हैं, क्योंकि अगर हम स्मॉल कैप कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर जितने भी बड़े फंड हैं उसमें हम चाहे तो टाटा की बात करें, निप्पॉन इंडिया की बात करें, एसबीआई की बात करें, इन सारी स्मॉल कैप फंड के अंदर अभी लमसम बंद है, यानी कि यहाँ पर अभी आप लमसम नहीं कर सकते हैं। फंड का ईएम भी काफ़ी बड़ा हो चुका है और एनएवी का प्राइस भी काफ़ी हाई है। वैसे भी आपने देखा होगा चार तारीख को मार्केट के अंदर एक करेक्शन जरूर था, लेकिन उसके बाद चार पाँच दिन में वापस से अगर चौदह तारीख की बात करें तो मार्केट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास आ चुका है। तो दोस्तों अगर आप Mutual Funds में पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो क्या ये आपके लिए सही वक्त है या फिर अभी आपको एक करेक्शन का वेट करना चाहिए? दोस्तों अभी बाजार में अगर हम जितने भी फंड हैं बेहतरीन उनकी बात करें तो एनएवी का प्राइस सबका ऑल टाइम हाई के आसपास है, क्योंकि स्टॉक मार्केट निफ्टी की बात करें हम, बैंक निफ्टी की, सेंसेक्स या फिर स्मॉल कैप इंडेक्स की, इन सारे के अंदर RETURN की अगर बात की जाए तो ये सब इंडेक्स ऑल टाइम हाई के आसपास ही हैं और यही वजह है कि Mutual Fund में इसका फायदा हमें मिला है। लेकिन अभी अगर हमें लमसम कम पैसे निवेश करने हैं तो हमें अभी करने चाहिए या फिर हमें वेट करना चाहिए। दोस्तों Mutual Funds के अंदर आपको कभी भी वेट करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अगर आपके पास अभी पैसे हैं और आप निवेश करना चाहते हैं तो आप निवेश कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से अगर आपको एक अच्छी रैली मिलती है तो आपके पास एक प्रॉफिट बनाने का मौका होगा। लेकिन अगर बाई चांस यहाँ पर एक करेक्शन आता है तो उसके बाद भी यहाँ पर आपके पास ऑप्शन ये होगा कि जिस plan में आपने लमसम किया है उसी के अंदर करेक्शन के टाइम पे आप निवेश कर सकते हैं, जिससे कि क्या होगा कि आने वाले कुछ टाइम में जैसे ही मार्केट दोबारा से रिकवर होगी वैसे आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। तो दोस्तों Mutual Funds के अंदर आपको इन सब चीज़ों की नॉलेज होना काफ़ी ज़रूरी है, तभी आप निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। लेकिन आज हम जिस plan की बात करने वाले हैं दोस्तों, ये बेहतरीन स्मॉल कैप कैटेगरी का एक इंडेक्स फंड है और वो भी sbi का। दोस्तों sbi के अंदर लोग ज़्यादातर पैसे को निवेश करना पसंद करते हैं क्योंकि एस बी आई देश की नंबर वन एएमसी है और जितने भी लोग हैं चार में से एक आदमी एस बी आई के साथ ही पैसे को निवेश करना पसंद करता है। और दोस्तों जिस फंड की हम बात कर रहे हैं यह है sbi का Nifty small cap 250 index fund और इस फंड का ऑल टाइम का RETURN 41% से ज़्यादा है। लास्ट वन ईयर में फंड ने 61%, लास्ट सिक्स मंथ में 22% और दोस्तों लास्ट वन मंथ में फंड ने शानदार साढ़े नौ परसेंट का RETURN दिया है। और दोस्तों इस स्मॉल कैप इंडेक्स के अंदर अगर आपको सिर्फ 24% का RETURN मिल जाता है, यहाँ पर आप अड़सठ हजार रुपये निवेश करते हैं, वो भी सिर्फ छः साल के टाइम पीरियड के लिए, तो दोस्तों अड़सठ हजार से छः साल में आप दो लाख सैंतालीस हजार रुपये का फंड बनाएंगे, इसमें एक लाख उनासी हजार का RETURN होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं बारह साल के लिए तो अड़सठ हजार निवेश करके आप बना सकते हैं आठ लाख अट्ठानवे हजार रुपये का फंड, इसमें आठ लाख तीस हजार का RETURN होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं अट्ठारह साल के लिए तो यहाँ पर अड़सठ हजार निवेश करके आप बत्तीस लाख छियासठ हजार रुपये का फंड बनाएंगे, इसमें इकतीस लाख अट्ठानवे हजार का RETURN होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं चौबीस साल के लिए तो दोस्तों अड़सठ हजार का निवेश करके आप एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपए का बड़ा फंड बना सकते हैं और इसमें एक करोड़ अट्ठारह लाख रुपए का RETURN होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप तीस साल तक इस अड़सठ हजार रुपए को निवेश करते हैं और निवेश करके आप भूल जाते हैं, इस पैसे को डालने से आपको ये बेनिफिट मिलेगा कि अड़सठ हजार की फाइनल वैल्यू आपको चार करोड़ इकतीस लाख रुपए तक मिल सकती है, इसमें चार करोड़ तीस लाख रुपए का RETURN होगा। लेकिन इस Mutual Fund plan के अंदर दोस्तों अगर हम होल्डिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर स्मॉल कैप इंडेक्स के अंदर जो भी दो सौ पचास स्टॉक हैं उन्हीं के अंदर अलग-अलग परसेंटेज में पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों इससे क्या है कि अगर हम स्मॉल कैप फंड की बात करें तो उसमें आपको ज़्यादातर फंड में सौ से डेढ़ सौ स्टॉक ही मिलते हैं, लेकिन इस फंड के अंदर इंडेक्स फंड में आपको जितने भी स्मॉल कैप के स्टॉक हैं उन्हीं के अंदर सब में अलग-अलग परसेंटेज में पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो Crompton Greaves, multi commodity exchange of India, C and Blue Star, Angel One, I D F C, Glenmax pharma, यानी कि दोस्तों ये ऐसी कंपनी है टॉप फाइव में जहां पर पैसे को ज़्यादातर निवेश किया गया है। इसके अलावा दोस्तों जितनी भी कंपनीज हैं इस फंड में दो सौ पचास, वो दोस्तों सारी बेहतरीन कंपनी है जिनके अंदर आपको आने वाले टाइम में एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। यहाँ पर अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लें तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर फंड का सबसे ज्यादा उन्नीस परसेंट पैसा यूज किया गया है। इसके अलावा अदर सेक्टर के स्टॉक में फिफ्टीन परसेंट, सर्विसेज में ग्यारह परसेंट, कैपिटल गुड्स में दस percent, health care, construction, technology, chemical sector, यानी कि जितने भी बेहतरीन ये सेक्टर हैं इनके अंदर ही फंड के पैसे को निवेश किया गया है। जबकि दोस्तों फंड के अंदर एनएवी के प्राइस की बात करें तो ये एटीन रुपीज़ ट्वेंटी वन पैसे है, यानी कि फंड के एनएवी का प्राइस अभी काफ़ी कम है।
सिर्फ अट्ठारह रुपये इक्कीस पैसे का। और दोस्तों Mutual Fund के अंदर एयूएम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फंड का अगर एयूएम अभी कम होगा और जैसे जैसे फंड का एयूएम बढ़ेगा वैसे वैसे आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। और इस वक्त फंड का एयूएम सात सौ छियालीस करोड़ रुपए है और फंड में लमसम में आप कम से कम पाँच हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं। दोस्तों फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा कैटेगरी के हिसाब से अगर बात की जाए तो ये काफ़ी कम, सिर्फ आपको 0.41% का एक्सपेंस रेशियो देना होगा। जबकि अगर हम टैक्स की बात करें, लॉन्ग टाइम आप पैसे निवेश करते हैं तो आपको सिर्फ दस परसेंट L T C G tax देना होगा और फंड को हर सिटी मैनेज करें हैं दो हज़ार बाईस से। दोस्तों S B I mutual fund house की बात की जाए, नंबर वन ए एम सी है, यहाँ पर नौ लाख इक्यासी हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का कुल एयूएम है। यानी कि यहाँ पर अगर हम कुल एयूएम की बात करें Mutual Funds की जो पचास लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा है, उसमें से लगभग नौ लाख इक्यासी हज़ार करोड़ रुपए सिर्फ एस बी एम सी के साथ ही लोगों ने निवेश किए हुए हैं। तो दोस्तों एस बी के ये बेहतरीन Nifty small cap two hundred fifty index fund उन लोगों के लिए काफ़ी बेहतरीन रह सकता है जो लोग अपने पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं और अभी वो किसी ऐसे फंड की तलाश में हैं जहां पर अभी स्टार्टिंग एज में वो पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकें। Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म में करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो यहाँ से आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।